क्लास आठवीं के स्टूडेंट्स, आज हम भूगोल विषय के अंतर्गत आपके चैप्टर सिक्स अध्याय छः जिसका नाम है मानव संसाधन, इसका हम अध्ययन करेंगे। स्टूडेंट्स, मानव संसाधन को हम लोग कहेंगे अंग्रेजी में Human Resource. तो मानव संसाधन के अंतर्गत हमें क्या पढ़ना है और मानव संसाधन कैसे है, इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो स्टूडेंट्स देखिए, आप अपने स्क्रीन पे फोकस कीजिए। ये आपके पाठ्यपुस्तक का हिस्सा है, आप अपने पाठ्यपुस्तक को भी सामने खोलकर रख सकते हैं। तो देखिए, पृथ्वी पर जितने भी प्रकार के संसाधन हैं उनका दोहन एवं उपयोग मनुष्य ही कर सकता है। इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स कि इस धरती पे जो कुछ भी उपलब्ध है उसका उपयोग तभी तक संभव है जब तक कि इस धरती पर मनुष्य है। तो यदि हम आप नहीं हैं तो उस संसाधन विशेष का कोई महत्व नहीं है। इस प्रकार मनुष्य स्वयं ही इस पृथ्वी का सबसे मूल्यवान संसाधन है, यानी कि मनुष्य को मनुष्य से बड़ा कोई संसाधन है भी नहीं, क्योंकि मनुष्य ही उस संसाधन के उपयोग को जानता है। ठीक है। वर्तमान समय में जनसंख्या को दायित्व से ज़्यादा परिसंपत्ति के रूप में देखा जाता है। स्टूडेंट्स, ये समझने वाली बात है कि वर्तमान समय में, एक समय ऐसा था कि हम लोग किसी भी कहीं की जनसंख्या यदि अधिक है तो हम लोग यही समझते थे कि वो जनसंख्या जो है उस देश पे एक बोझ है, एक भार है, है ना। लेकिन आज ऐसा नहीं सोचा जाता। आज ऐसा हम देखते हैं कि किसी भी देश की जनसंख्या जो है वो यदि किसी देश की की जनसंख्या उस देश की उस देश का दायित्व है तो उस देश की परिसंपत्ति भी है, एसेट भी है। वो वो वहाँ के लिए एसेट का काम भी करता है। शिक्षा, प्रशिक्षण एवं चिकित्सा सेवाओं के परिणाम स्वरूप जनसंख्या मानव संसाधन के रूप में बदल जाता है। स्टूडेंट्स, इसको आप ऐसे समझिए कि मान लीजिए किसी घर में दो बच्चे हैं, ठीक है, अब वो दोनों बच्चे अच्छी तरह से पढ़ाई भी किए हैं और उसके बाद वो स्किल्ड भी हैं, किसी चीज़ का प्रशिक्षण भी लिए हुए हैं और देश के किसी भी उत्पादन कार्य से वो जुड़े हुए हैं। ठीक है, कहने का मतलब यह है कि उनकी जो योग्यता है वो देश में जो विकास है उस विकास से जुड़ी हुई है। तो जब विकास से जुड़ेगी किसी व्यक्ति की योग्यता तो निश्चय ही वह जनसंख्या जो है वो एक संसाधन बन जाएगा। ठीक है, इसलिए कहा जाता है कि जिस देश का मानव संसाधन जितना विकसित होगा वह देश भी उतना ही ज़्यादा विकसित होगा। कहने का मतलब यह है कि यदि किसी देश की जनसंख्या को स्किल्ड नहीं किया जाए, वो सुसंस्कृत ना हो, पढ़ा लिखा ना हो, इलिटरेट हो, है ना, और विकास के कार्यों से जुड़ा हुआ ना हो, तो उस स्थिति में वहाँ की जो जनसंख्या है उस देश पे बोझ हो जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं बता दूं कि जब देश आज़ाद हुआ था तो इस देश की जनसंख्या 32 करोड़ थी और 32 करोड़ लोगों के लिए हमारे देश में अन्न की कमी हो रही थी। अन्न यानी कि अनाज, फूड ग्रेन की कमी हो रही थी। लेकिन आज स्थिति ऐसा है, सन 2011 की जनसंख्या के अनुसार हम लोग कहते हैं कि भारत की जनसंख्या है 121 करोड़। अब पता नहीं अभी 130 करोड़ है कि 135 करोड़ है, वो तो जनगणना होगी तभी पता चलेगा। लेकिन स्टूडेंट्स, अनाज की कमी देश में नहीं है। इसका मतलब यह है कि भारत ने क्या किया, अपने मानव संसाधन का उपयोग किया। ठीक है, और सिर्फ ना सिर्फ मानव संसाधन का उपयोग किया, भारत ने अपनी मिट्टी का उपयोग किया, अपने पानी का यु, यु, जो है वो उपयोग किया, और इसके अलावे जो है उद्योग है यहाँ पे उसका उपयोग किया। मतलब कई तरह से जो है भारत ने अपना अपने संसाधनों का उपयोग किया, हमारे देश ने उपयोग किया, और परिणाम ये हुआ कि आज हमारे पास फूड ग्रेन की कमी नहीं है। आप बाज़ारों में जाएं तो आपके पास पैसे कम पड़ जाएंगे, लेकिन जो अनाज और कोई भी खाने पीने का सामान का बाज़ार में कोई कमी नहीं है। ठीक है, तो चलिए, इस प्रकार मानव संसाधन के विकास से किसी देश के विकास का सीधा संबंध है। यानी कि मानव संसाधन यदि विकसित होगा तो उस देश का विकास भी सीधे-सीधे विकसित होगा। स्टूडेंट्स, दाहिनी ओर देखिए एक बॉक्स में लिखा हुआ है जानने योग्य बातें। जानने योग्य बातें में क्या लिखा है कि संसाधन भूगोल का जनक जिमरमैन के अनुसार मानव संसाधन सर्वश्रेष्ठ संसाधन होता है। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि जर्मनी में एक रिसोर्स इकोनॉमिस्ट पैदा हुए जिनका नाम था एरिक वाल्टर जिमरमैन, ठीक है। स्पेलिंग आप चाहें तो लिख सकते हैं, Erich, E R I C H, Erich Walter, W A L T E R, Walter Zimmermann, Z I double M E R M A double N, ठीक है। उनका नाम था एरिक वाल्टर जिमरमैन, ठीक है। ये जर्मनी में जन्म हुए और उसके बाद ये यूएसए चले गए और यूएसए में जो है नॉर्थ कैरोलिना यूनिवर्सिटी है एक, है ना, वहाँ पे ये प्रोफेसर रहे। किस चीज़ के? इकोनॉमिक्स के, ठीक है। और इन्होंने विशेष करके जो मानव संपदा है, जो मानव संसाधन है, इसके संदर्भ में इन्होंने बहुत सारे लेख लिखे हैं और इस पे उन्होंने अध्ययन भी किया है। बाद में वे यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास चले जाते हैं, ठीक है। और टिल डेथ यानी कि 1961 में जब इनकी मृत्यु होती है उस समय तक जो है ये लगातार अमेरिका में ही रहते हैं और वहाँ पे ये रिसोर्स इकोनॉमिक्स जिसे हम कहते हैं, यानी कि संसाधन भूगोल, है ना, तो संसाधन भूगोल से इनका जुड़ाव रहता है और इनको संसाधन भूलो भूगोल का हम लोग जनक भी कहते हैं, है ना, फादर ऑफ संसाधन भूगोल, है ना, रिसोर्स GEOग्राफी, ठीक है। इनको एक्चुअल रिसोर्स इकोनॉमिस्ट बोला जाता है, ठीक है। इनका, इनको शॉर्ट में बोलते हैं जिमरमैन और पूरा नाम है एरिक वाल्टर जिमरमैन, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आगे आप देखिए कि हम लोग जनसंख्या का वितरण देखेंगे। जनसंख्या का वितरण का मतलब हुआ कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन। तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि आपके गांव में मान लीजिए, देखिएगा कि यदि आपका गांव पहाड़ी क्षेत्र में है, आपका गांव पठारी क्षेत्र में है, या आपका गांव जो है वो डेजर्ट एरिया में है, तो वहाँ पे जनसंख्या कम होगी, वहाँ कम लोग होंगे। लेकिन यदि आपका गांव जो है वो समतल भूभाग पे है, वहाँ की मिट्टी अच्छी है, वहाँ का, वहाँ की जलवायु अच्छी है, वहाँ पानी की सुविधा है, तो निश्चय ही वहाँ पे जनसंख्या अधिक होगी। तो ये मोटे तौर पर ये प्रत्येक व्यक्ति समझता है, आपको भी समझ में आता है कि जो हम कहते हैं कि population affecting distribution of population, है ना, the factors affecting population distribution जिसको हम लोग कहते हैं जनसंख्या का वितरण, तो वो कई चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहली चीज़ होती है जो भूमि है ना, भूमि ऊंची नीची ज़मीन है या समतल ज़मीन, जिसको हम लोग अंग्रेजी में टोपोग्राफी बोलते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद दूसरी चीज़ होती है क्लाइमेट। क्लाइमेट मतलब बहुत ठंड वाला मतलब क्लाइमेट और बहुत गर्म जो जलवायु होती है वहाँ पे जनसंख्या अधिक नहीं रह सकती है और रहती भी नहीं है, है ना। उसी तरह से उपजाऊ जो ज़मीन होता है, उपजाऊ मिट्टी होती है, सॉइल जिसको हम लोग बोलते हैं, उपजाऊ सॉइल, तो वहाँ पे भी जनसंख्या अधिक होती है, बशर्ते कि जहाँ पे मतलब जहाँ की मिट्टी उपजाऊ नहीं है वहाँ निश्चय ही वहाँ कम जनसंख्या होगी। और पानी एक बड़ा फैक्टर है स्टूडेंट्स। पानी का मतलब ये हुआ कि वो मतलब वो मीठा पानी होना चाहिए, वो समुद्री पानी नहीं, है ना। पानी का मतलब हुआ अच्छा पानी जिसका कि हम उपयोग कर सकें, कृषि कार्य में उपयोग कर सकें, पीने के रूप में उपयोग कर सकें, है ना। और भी बहुत सारा है कि पानी, बेहतर पानी होना चाहिए, तब वहाँ पे जनसंख्या अधिक निवास करेगी। तो स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं आपके सामने एक विश्व का मानचित्र है। तो इस विश्व के मानचित्र में आप ध्यान से देखिएगा तो राइट हैंड साइड माने दाहिने साइड जो है वहाँ पे देखिए, एकदम दाहिने देखिए जापान दिखाई दे रहा है, जापान द्वीप है, उसके बाद चीन है, भारत है, इंडोनेशिया, मलेशिया, ये सब क्षेत्र में काफ़ी जनसंख्या है, ठीक है। मतलब जो रेड में दिखाई दे रहा है, डीप रेड में जो नज़र आ रहा है वो, ठीक है। लेकिन इसके उलट यदि हम उत्तर की ओर जाएं, एशिया के जो उत्तर वाले क्षेत्र में जाएं, तो वहाँ देखिए साइबेरिया वाला क्षेत्र है, वहाँ पे जनसंख्या विरल है। विरल है का मतलब वहाँ जनसंख्या जो है स्कैटर्ड है, मतलब पूरा बिखरा हुआ है, कहीं जनसंख्या है कहीं नहीं है, नहीं के बराबर है। उसी तरह से सबसे नीचे दाहिनी ओर देखिए ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया में भी जनसंख्या विरल है। कुछ कुछ जगहों पे जो है लाल धब्बे, जो लाल निशान दिखाई दे रहे हैं, रेड स्पॉट नज़र आ रहा है, वहाँ पे सोचिए कि जनसंख्या है, ठीक है। उसके बाद चलिए आप ठीक बीच वाले भाग में देखिए, उसको हम लोग कहते हैं वेस्टर्न यूरोप, है ना, पश्चिमी यूरोप। तो पश्चिमी यूरोप जहाँ पे स्पेन है, फ्रांस है, इंग्लैंड है, जर्मनी है, है ना, स्विट्जरलैंड है, इटली है, देखिए ये सारा क्षेत्र जनसंख्या से एकदम भरा हुआ है, काफ़ी डीप रेड नज़र आ रहा है ये, है ना। और उसी तरह से अफ्रीका में भी कुछ कुछ क्षेत्र हैं ऐसा जहाँ पे जनसंख्या, जो नाइजीरिया वाला क्षेत्र है देखिए, है ना, उसके बाद दक्षिण अफ्रीका वाला क्षेत्र है, नील नदी की घाटी है, है ना, थोड़ा सा मोरक्को वाला ऊपर का क्षेत्र है। ये सब आप जब मैप सामने रखेंगे तो आपको पता चलेगा। उसके बाद स्टूडेंट्स देखिए अमेरिका में देखिए, अमेरिका, उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका। उत्तर अमेरिका में जिस तरफ वाशिंगटन न्यूयॉर्क है उस साइड, यानी कि पूर्वी क्षेत्र में देखिए। उसके बाद मैक्सिको वाले क्षेत्र में देखिए, है ना, ब्राज़ील के कुछ क्षेत्रों में जनसंख्या है, अर्जेंटीना के कुछ क्षेत्रों में है। तो जनसंख्या जो है कुछ ही क्षेत्रों में घना है और वैसे देखा जाए तो पूरे विश्व में जनसंख्या का जो है बहुत ही विरल है। जहाँ तक हम लोग भारत की बात करें तो भारत में जनसंख्या जो है वो देखिए काफ़ी अधिक नज़र आ रहा है। भारत में, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, श्रीलंका में, यहाँ पे जनसंख्या है, है ना। तो चलिए जनसंख्या का वितरण, अन्य संसाधनों की भांति मानव संसाधन यानी कि जनसंख्या का वितरण भी विश्व में एक समान नहीं है। कैसे एक समान होगा?
एक समान नहीं होने का कारण है कि टोपोग्राफी एक जैसी नहीं है, क्लाइमेट एक जैसा नहीं है, मिट्टी एक जैसी यानी सॉइल एक जैसी नहीं है, पानी एक जैसा नहीं है। तो जनसंख्या का वितरण जो है वो एक समान होगा नहीं, ठीक है। पृथ्वी पर लोगों के बसाव के तरीके को जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप कहते हैं, ठीक है। तो इस मैप को, इस नक्शे को आप लोग समझ गए होंगे कि इस नक्शे के माध्यम से यही दिखाया गया है कि कहाँ जनसंख्या विश्व में अधिक है और कहाँ कम है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम लोग अगले पेज में चलते हैं। देखिए इसमें है विश्व की 90% जनसंख्या तीन प्रमुख क्षेत्रों में केंद्रित है। देखिए विश्व की 90% जो पॉपुलेशन है वर्ल्ड की, वो तीन महत्वपूर्ण क्षेत्रों में केंद्रित है। पहला पूर्वी एवं दक्षिण पूर्व एशिया। पूर्वी एवं दक्षिण पूर्व एशिया में क्या आएगा? जापान आएगा, कोरिया आएगा, चीन आएगा, भारत आएगा, इंडोनेशिया, मलेशिया, ये सब क्षेत्र आएंगे, ठीक है। ये पूर्वी एवं दक्षिण पूर्व Asia, eastern and south eastern Asia, समझ गए। दूसरा है उत्तर पश्चिमी Europe, north western Europe. North western Europe में क्या आएगा जी? England, France, Spain, Portugal, Switzerland, Belgium, German, Germany, है ना, इटली, ये सारे आ जाएंगे उत्तर और पश्चिमी यूरोप में। तीसरा है पूर्वी तथा मध्य संयुक्त राज्य अमेरिका। तो पूर्वी तथा स-, पूर्वी तथा संयुक्त तथा मध्य संयुक्त राज्य अमेरिका, आप समझ रहे हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वो तो देश हो गया है ना, उसका पूर्वी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र का मतलब हो गया जहाँ पे न्यूयॉर्क है या जहाँ पे वाशिंगटन है, बोस्टन है, है ना, ये, ये क्षेत्र हो गया। अब देखिए शेष 10% जनसंख्या बिखरे हुए क्षेत्रों में पाई जाती है। शेष 10% जनसंख्या बिखरे हुए क्षेत्रों में पाई जाती है। लगभग 95% जनसंख्या उत्तरी गोलार्ध में पाई जाती है। 95% जो पॉपुलेशन है वो कहाँ पाई जाती है? उत्तरी गोलार्ध में। उत्तरी गोलार्ध का मतलब हुआ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का मतलब हुआ कि यदि विश्व को यदि हम एक गोला मान लें तो उस गोले का आधा ऊपर वाला भाग, ठीक है, इसका एक प्रमुख कारण उत्तरी गोलार्ध में स्थल भाग का अधिक होना है। उत्तरी, उत्तरी गोलार्ध में स्थल अधिक है और दक्षिणी गोलार्ध में जल का भाग अधिक है, ठीक है।
तो 10 डिग्री उत्तर से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य विश्व की लगभग 60 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। माने 10 डिग्री नॉर्थ से 40 डिग्री नॉर्थ का जो एरिया है, है ना, उसमें 60 परसेंट जनसंख्या निवास करती है। विश्व की कुल जनसंख्या का लगभग 75 प्रतिशत लोग एशिया और यूरोप में रहते हैं। देखिए, ये भी एक सत्य है कि महादेश तो सात है, है ना, महादेश सात हैं, एशिया है, यूरोप है, अफ्रीका है, उत्तर अमेरिका है, दक्षिण अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है। लेकिन एशिया और यूरोप में वर्ल्ड का 75 प्रतिशत लोग निवास करते हैं। ठीक है, संपूर्ण विश्व के केवल 10 देशों में 60 प्रतिशत लोग निवास करते हैं। देखिए, ये सारी बातें समझने की है और एक डेटा के रूप में भी है। ये बातें हमें याद रखनी होगी कि संपूर्ण विश्व के केवल 10 देश में, ठीक है ना, यहाँ 200 के आसपास देश हैं दुनिया में, उसमें सिर्फ 10 देश में विश्व की का जो है 60 प्रतिशत लोग निवास करते हैं। एशिया यूरोप घनी आबादी वाले महाद्वीप हैं। विश्व की घनी आबादी वाले 10 देशों को नीचे की तालिका में प्रदर्शित किया गया है। स्टूडेंट्स देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है जनसंख्या 2014 करोड़ों में। तो स्टूडेंट्स यहाँ तो 2011 में जनगणना हुई थी, लेकिन 2014 के अनुकूल यहाँ पे लिखा हुआ है। कई देशों में 2014 में हुई होगी जनगणना। तो चलिए यहाँ देखते हैं, चीन की जन जनसंख्या जो है 135 करोड़, वो एक नंबर पे है। भारत की 121 करोड़, यूएसए जिसको हम कहते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, उसका 31 करोड़, इंडोनेशिया का 25 करोड़, ब्राज़ील का 20 करोड़, पाकिस्तान का 19 करोड़, नाइजीरिया का 17 करोड़, बांग्लादेश का 16 करोड़, रूस का 14 करोड़, जापान का 12 करोड़। स्टूडेंट्स एक बात याद रखिएगा, उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश एक ही देश थे। तो आप देख रहे हैं कि भारत की जनसंख्या 121 करोड़, पाकिस्तान की 19 करोड़ और बांग्लादेश की 16 करोड़। ठीक है, तो आप इन तीनों को आप जोड़ते हैं तो कितना होता है? इसको टोटल जोड़ने पे भारत और पाकिस्तान को जोड़ देने पे तो 140 करोड़ हो गया और 16 करोड़ और 156 करोड़, यानी कि यदि भारत विभाजित नहीं हुआ होता तो आज भारत की जो जनसंख्या है वो विश्व में सबसे ज़्यादा 156 करोड़ होती, उसके बाद ही चीन का नंबर आता। ठीक है, लेकिन चलिए कोई बात नहीं है, भारत दूसरे नंबर पे है।
तो अब भारत की जनसंख्या ज़्यादा है कम है इसकी चर्चा करने से बेहतर है कि भारत की जो भी जनसंख्या है उसको हम लोग स्किल्ड कैसे बनाएंगे, ठीक है, उसको हम लोग किस प्रकार से दक्ष बनाएंगे, कुशल बनाएंगे, है ना। तो और देखिए भारत की जनसंख्या अब दिनों दिन कुशल होती भी जा रही है। आपको पता होगा कि भारत के इंजीनियर्स, भारत के डॉक्टर्स, जो श्रेष्ठ डॉक्टर और श्रेष्ठ इंजीनियर्स हैं वो सारी दुनिया में हैं, छाए हुए हैं। अमेरिका जैसे देशों में जो श्रेष्ठ डॉक्टर्स हैं उसमें भारत के हैं, ठीक है। उसी तरह से यूरोप का कोई ऐसा देश नहीं है जहाँ पे भारत के लोग जा कर के सर्विस नहीं कर रहे हैं, सेवा नहीं दे रहे हैं। कंप्यूटर के क्षेत्र में भी भारत के जो लोग हैं, भारत की जो जनता है, भारत की जो जनसंख्या है, वो विश्व को कम्पीट कर रही है, मतलब एक स्थान है हमारा, ठीक है। अब आगे देखिए, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। अभी अभी जैसे मैंने बताया था स्टूडेंट्स कि जमीन, जलवायु, मिट्टी और पानी, ये चार चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों में, ठीक है। यहाँ भी देखिए एक बॉक्स दिया हुआ है स्टूडेंट्स राइट हैंड साइड में, जानने योग्य बातें। जानने योग्य बातें में क्या लिखा हुआ है, भूपृष्ठ का सत्तर प्रतिशत भाग कम या विरल बसा हुआ है। यहाँ संपूर्ण विश्व जनसंख्या का पाँच प्रतिशत से भी कम निवास करती है। यहाँ स्टूडेंट्स ये लिखा हुआ है भूपृष्ठ, माने जो जमीन का जो ऊपरी भाग को हम लोग भूपृष्ठ बोलते हैं। तो हम लोग भूपृष्ठ पे ही ना रहते हैं स्टूडेंट्स, हम लोग ज़मीन के अंदर नहीं रहते हैं, ज़मीन के ऊपर रहते हैं। तो भूपृष्ठ का सत्तर प्रतिशत भाग कम या विरल बसा हुआ है। अब ये कम या विरल बसा हुआ ज़मीन है कहाँ जी? ये ज़मीन रूस के साइबेरिया क्षेत्र में है, चीन के मध्य वाले भाग में है, मंगोलिया वाले क्षेत्र में है, ठीक है। उसी तरह से पश्चिमी जो एशिया है उन वहाँ मरुस्थलों में है, सहारा के मरुस्थलों में है, ठीक है। अमेज़न नदी की जो घाटी है ब्राज़ील में, वहाँ पे जंगल ज़्यादा है, मनुष्य कम है, है ना। कनाडा का जो उत्तरी क्षेत्र है वहाँ पे भी जनसंख्या नहीं के बराबर है। उसी तरह से आप ग्रीनलैंड टापुओं में चले जाएं तो वहाँ पे जनसंख्या बहुत कम है, ऑस्ट्रेलिया में जनसंख्या बहुत कम है, इसी प्रकार से, ठीक है। तो देखिए जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों को हम दो वर्गों में विभक्त कर सकते हैं, भौगोलिक कारक और मानवीय कारक। अच्छा स्टूडेंट्स एक बात और बता देते हैं कि यहाँ दो कारक इंपॉर्टेंट है। अभी तक मैंने आपको भौगोलिक कारक बताया, दूसरा कारक जो है वो मानवीय कारक भी है। अब जैसे उदाहरण के लिए देखिए, झारखंड की जनसंख्या तो कम होनी चाहिए, लेकिन भारत की झारखंड की जनसंख्या उतनी कम भी नहीं है। उतनी कम नहीं होने के पीछे कारण यह है कि यहाँ की जो टोपोग्राफी है वो बहुत अच्छी नहीं होने के बावजूद, यहाँ की मिट्टी बहुत अच्छी नहीं होने के बावजूद यहाँ पे खनन का काम, माइनिंग का काम बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण बाहर से लोग आ कर के यहाँ पे रहते हैं और इसी कारण से बहुत बड़े-बड़े औद्योगिक शहर यहाँ बस गए हैं, जैसे कि जमशेदपुर, रांची, बोकारो, धनबाद, चास, है ना, ये कुछ बड़े-बड़े शहर बने हैं। जो छोटे-छोटे शहर बसे हैं उन छोटे शहरों में भी जो है वो पूरे भारत के लोग आपको देखने को मिलेंगे, है ना। जैसे माइनिंग क्षेत्र में आप किरीबुरू चले जाइए, मेघाहातुबुरू चले जाइए, नोआमुंडी देख लीजिए, गुआ का सेल माइंस देख लीजिए, ये लगभग मिनी भारत होते हैं ये शहर। छोटे शहरों में आप झींकपानी को देख लीजिए, सिंदरी को देख लीजिए, है ना, ये सब क्या है, इन जगहों पे औद्योगिक जो है यूनिट खुला हुआ है, माइनिंग यूनिट खुला हुआ है, जहाँ पे खनन का काम होता है और उद्योग लगे हुए हैं। तो यहाँ पे पूरे भारत के लोग, चाहे वो पंजाब के हों कि बंगाल के हों या कि गुजरात के हों, राजस्थान के हों, ये आकर के बस गए। बस जाने के चलते यहाँ की जनसंख्या बढ़ी। तो वो चीज़ें जो हैं वो मानवीय कारक में आएंगी, ठीक है। तो चलिए भौगोलिक कारक, इसके अंतर्गत भू आकृति, भू आकृति इसी को मैं अंग्रेजी में टोपोग्राफी बोल रहा हूँ। दूसरा है जलवायु, जिसको मैं अंग्रेजी में क्लाइमेट बोल रहा हूँ। और उसके बाद प्राकृतिक संसाधनों की उपलब्धता, माने प्राकृतिक संसाधन कितने उपलब्ध हैं, ये सब भौगोलिक में आते हैं। तो चलिए भू आकृति को हम लोग देखते हैं। पर्वत एवं पठारों की अपेक्षा लोग समतल मैदानों में रहना अधिक पसंद करते हैं, ये बात मैं पहले बता चुका हूँ, क्योंकि मैदानी क्षेत्र कृषि कार्य, गृह निर्माण, यातायात आदि के लिए उपयुक्त होते हैं। भारत में गंगा के मैदानी क्षेत्र सघन बसे हुए हैं, जबकि हिमालय के क्षेत्र विरल बसाव वाले हैं। स्टूडेंट्स, भारत में भी कुछ ऐसे जगह हैं जो विरल हैं, है ना, विरल जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं। जैसे राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में जनसंख्या विरल है। उसी तरह से यदि आप अरुणाचल प्रदेश चले जाएं तो वहाँ की जनसंख्या भी विरल है। मध्य प्रदेश की जनसंख्या को भी विरल ही कहा जाएगा, है ना। और इसी तरह से कई और क्षेत्र हैं जो पठारी होने के कारण, अधिक उपजाऊ नहीं होने के कारण, भूमि की उर्वरा शक्ति कम होने के कारण वहाँ पे लोगों का बसाव कम है, लोगों का जो निवास कम होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। जबकि हिमालय के क्षेत्र विरल बसाव वाले हैं। भारत विश्व का दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है, इस पर हम लोग चर्चा कर चुके हैं। भारत की लगभग 40% जनसंख्या गंगा के मैदान में रहती है। मतलब क्या, बिहार में, उत्तर प्रदेश में, हरियाणा, पंजाब, पश्चिम बंगाल, ये सब कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे पूरी जनसंख्या का 40% निवास करती है। अब आगे देखिए जलवायु। जलवायु में देखिए, अत्यधिक गर्म या ठंडी जलवायु वाले क्षेत्र मानव बसाव के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं। जैसे कि हमारे देश में लेह लद्दाख जो है, है ना, तो लद्दाख क्षेत्र क्या है, वो बहुत ठंडा है। तो बहुत ठंडा होने के कारण लद्दाख में जो है जनसंख्या कम है, है ना। उसी तरह से राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र जैसे जैसलमेर, बीकानेर, ये सब जो क्षेत्र हैं वहाँ पे काफ़ी गर्मी पड़ती है, तो वहाँ भी जनसंख्या कम है। तो चलिए आगे देखते हैं क्या इसमें लिखा हुआ है। अत्यधिक गर्म या ठंडी जलवायु वाले क्षेत्र मानव बसाव के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं। शीतोष्ण एवं उष्णार्ध जलवायु वाले प्रदेशों में जनसंख्या घनत्व अधिक पाए। शीतोष्ण माने शीत भी और उष्ण भी, ठंडा भी और गर्म भी। यही कारण है कि गर्म एवं ठंडे मरुस्थलीय प्रदेशों सहारा, अंटार्कटिका तथा कनाडा में विरल जनसंख्या है। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि सहारा के मरुस्थल में जनसंख्या विरल है। अंटार्कटिका जो एक अलग से ही एक महादेश ही है समझिए, वहाँ भी जनसंख्या, वहाँ जनसंख्या शून्य है, कुछ नहीं है। उसके बाद कनाडा के अधिकांश क्षेत्रों में जनसंख्या नहीं के बराबर है, है भी तो विरल है, ठीक है। जबकि पश्चिमी यूरोप में शीतोष्ण जलवायु के कारण सघन जनसंख्या पाई जाती है। पश्चिमी यूरोप मतलब जहाँ पे फ्रांस है, जहाँ इंग्लैंड है, जहाँ जर्मनी है, जहाँ स्पेन है, पुर्तगाल है, ठीक है, वहाँ जनसंख्या ज़्यादा है। अब चलिए प्राकृतिक संसाधनों की उपलब्धता, जल यानी कि पानी, उपजाऊ मृदा यानी कि उपजाऊ मिट्टी एवं खनिज संसाधन। खनिज यानी कि जो हम लोगों को जो ओर्स है ना, जो मिलते हैं, जैसे ज़मीन के नीचे से हम लोगों को लोहा या मैंगनीज या तांबा है ना, सोना या और बहुत सारी चीज़ें हैं, कोबाल्ट है ना, बॉक्साइट, बहुत सारी चीज़ें जो है वो ज़मीन के नीचे से हम लोगों को मिलती है, उसको हम लोग बोलते हैं खनिज संसाधन। तो खनिज संसाधनों की उपलब्धता लोगों को बसने के लिए आकर्षित करती है। न, नदी घाटियों के क्षेत्र जहाँ प्रचुर मात्रा में मीठा जल, जिसको अलवणीय जल बोलते हैं हम लोग, है ना, उपलब्ध है, वहाँ घनी आबादी है। यही कारण है कि बिहार और उत्तर प्रदेश में आबादी अधिक है। क्यों है? क्योंकि वहाँ नदियों का जाल है। दूसरा बात की दूसरी बात की वहाँ पे प्रचुर मात्रा में मीठा जल भी है और मिट्टी भी अच्छी है, वहाँ घनी आबादी है। भारत में गंगा, ब्रह्मपुत्र, चीन में ह्वांग हो, मिस्र में नील नदी घाटी घने बसाव वाले क्षेत्र हैं। जैसे भारत में गंगा और ब्रह्मपु ब्रह्मपुत्र क्षेत्र, ब्रह्मपुत्र क्षेत्र जो है स्टूडेंट्स वो आसाम वाले क्षेत्र में है, ठीक है। ब्रह्मपुत्र नदी की घाटी जो है वो भारत के आसाम क्षेत्र में है। उसी तरह से चीन में जो हुआंग हो नदी है, हुआंग हो नदी की घाटी, वहाँ पे भी जनसंख्या जो है वो सघन है। मिस्र में, मिस्र देश का नाम आपने सुना होगा, इजिप्ट, जो कि ऑस्ट्रे अफ्रीका में है, तो वहाँ जो नील नदी की घाटी है, तो नील नदी की घाटी में भी जनसंख्या काफ़ी अधिक है। उपजाऊ मिट्टी यानी कि उपजाऊ मृदा कृषि के लिए उपयुक्त होती है, अतः उपजाऊ मिट्टी वाले प्रदेशों में जनसंख्या अधिक पाई जाती है। उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्र में उपजाऊ मिट्टी के कारण ही घनी आबादी है। वैसे क्षेत्र जहाँ खनिज संसाधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम, लौह अयस्क आदि प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं, वहाँ आबादी अधिक होती है। स्टूडेंट्स आप समझिए जमशेदपुर जैसा शहर कैसे बस गया। जमशेदपुर में यदि वहाँ पे लोहे का कारखाना नहीं होता, स्टील की फैक्ट्री नहीं होती, तो निश्चय ही वहाँ पे कोई गांव होता उबड़ खाबड़ सा, और वहाँ पे कोई आबादी विशेष नहीं होती। तो आज यदि वहाँ पे एक जो है आधुनिक शहर बस गया है, तो आधुनिक शहर बसा किस कारण से कि झारखंड क्षेत्र में लौह अयस्क मिला और वहाँ पे एक फैक्ट्री खोलना संभव हुआ, ठीक है। झारखंड का छोटा नागपुर पठारी इलाका खनिज संसाधनों से समृद्ध है, अतः यहाँ की आबादी अधिक है। मध्य पूर्व के अरब देशों में पेट्रोलियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। देखिए मध्य पूर्व किसको बोलते हैं, ये मध्य पूर्व हो गया, जैसे आपने सऊदी अरब का नाम सुना होगा, सऊदी अरब, ईरान, इराक, कुवैत, है ना, यमन, ओमान, है ना, लेबनान, ये सब जो क्षेत्र है इसको हम लोग बोलते हैं मध्य पूर्व। तो एशिया के नक्शे को खोलिएगा, है ना, वहाँ पे आप देखेंगे मध्य पूर्व, इसको हम लोग अंग्रेजी में मिडिल ईस्ट बोलते हैं। तो मिडिल ईस्ट में पेट्रोलियम का भरपूर भंडार है, तो पेट्रोलियम का भरपूर भंडार होने के कारण वहाँ पे जनसंख्या काफ़ी है। तो ये क्षेत्र जलवायु प्रतिकूल होते हुए भी लोगों को आकर्षित। स्टूडेंट्स वहाँ मध्य पूर्व में तो पानी की भी समस्या है, वहाँ पेयजल तक उपलब्ध नहीं है ठीक से, लेकिन तब भी वहाँ पे जनसंख्या अब काफ़ी अधिक है विभिन्न शहरों में, ठीक है। अब चलिए मानवीय कारक देखते हैं। इसके अंतर्गत सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक कारक हैं। सामाजिक कारक में शिक्षा, स्वास्थ्य और आवास वाले क्षेत्रों में जनसंख्या घनत्व अधिक पाया जाता है। जैसे स्टूडेंट आप देखते हैं कि पूरे भारत के जो स्टूडेंट्स हैं वो पढ़ने के लिए पुणे जाते हैं, बेंगलोर जाते हैं। क्यों जाते हैं? इसलिए जाते हैं कि वहाँ पे शिक्षा की अच्छी व्यवस्था है, आवास की अच्छी व्यवस्था है और वो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी स्थान ठीक ठाक है।
उसके बाद आर्थिक कारक में जाइए। ऐसे प्रदेश जहाँ रोजगार के साधन उपलब्ध होते हैं वहाँ घनी जनसंख्या पाई जाती है। देखिए पूरे भारत के लोग भागे चले जा रहे हैं, कोई मुंबई जा रहा है, कोई अहमदाबाद जा रहा है, कोई जमशेदपुर जा रहा है, है ना। उसी तरह से जापान के ओसाका में काफ़ी अधिक जनसंख्या है। तो इसके पीछे क्या कारण है? क्योंकि वहाँ पे रोजगार के साधन अधिक उपलब्ध हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए सांस्कृतिक कारक। धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व वाले स्थान लोगों को बसने के लिए आकर्षित करते हैं। वाराणसी, हरिद्वार, यरूशलेम, वेटिकन सिटी ऐसे ही शहर हैं। वाराणसी भारत में है, है ना, उत्तर प्रदेश में। हरिद्वार उत्तराखंड में है। हरिद्वार भी तो एक तरह से सोचिए पहाड़ी क्षेत्र है, लेकिन वहाँ जनसंख्या अधिक है। क्यों अधिक है? क्योंकि वो सांस्कृतिक महत्व का स्थान है, धार्मिक महत्व का स्थान है। यरूशलेम कहाँ पे है? यरूशलेम इजराइल में है। वो सांस्कृतिक और धार्मिक दोनों महत्व का स्थान है, इसलिए वहाँ जनसंख्या ज़्यादा है। वेटिकन सिटी कहाँ है? ये तो इटली में है। असल में वेटिकन सिटी एक देश है, लेकिन ये समझ जाइए इटली देश के अंदर है। ठीक है, तो वहाँ पे भी जनसंख्या काफ़ी अधिक है। क्यों अधिक है? वहाँ पे वह स्थान जो है वो धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व का है। ठीक है, थोड़ा सा हम लोग स्टूडेंट्स और आगे बढ़ जाते हैं, झारखंड की जनसंख्या को देख लेते हैं कि झारखंड की जनसंख्या सन 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी है। तो स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पे एक बॉक्स बना हुआ है ग्रीन कलर में, झारखंड की जनसंख्या। झारखंड भू आकृतिक दृष्टि से प्रतिकूल जनसंख्या वाला भूभाग है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसा झारखंड की टोपोग्राफी है, जैसी भू आकृति है, उस हिसाब से झारखंड की जनसंख्या कम होनी चाहिए, लेकिन ऐसा है नहीं। लेकिन खनिज पदार्थों की बहुलता के कारण खनन उद्योग का विकास पठारी क्षेत्रों में हुआ है। खनन आधारित आधारित अनेक उद्योगों की स्थापना होने से कई औद्योगिक नगरों का विकास हुआ। अभी पहले मैं बता भी चुका हूँ। इसमें रांची तथा जमशेदपुर की जनसंख्या 10 लाख से भी अधिक है। चास, धनबाद अन्य बड़े नगर हैं। अब देखिए झारखंड का मानव संसाधन जनसंख्या 2011 के अनुसार कुल जनसंख्या कितनी है? तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस। यदि आपसे कोई पूछे कि झारखंड की जनसंख्या कितनी है तो मोटे तौर पे बोलिएगा तीन करोड़ तीस लाख, तीन करोड़ तीस लाख। यदि आप याद रख सकें तो पूरा पूरा याद रखिएगा, तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस। वैसे आप तीन करोड़ तीस लाख याद रखेंगे तो यह भी काफ़ी होगा। अब पुरुषों की जनसंख्या देखिए एक करोड़ उनहत्तर लाख तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह और महिलाओं की जनसंख्या एक करोड़ साठ लाख सत्तावन हज़ार आठ सौ उन्नीस। तो यदि मोटे तौर पर आप याद रखना चाहें तो ऐसे बोलिएगा कि झारखंड की जो जनसंख्या में है, कुल जनसंख्या में पुरुष हैं एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास और महिला हैं एक करोड़ साठ लाख के आसपास, यानी कि दस लाख पुरुष ज़्यादा हैं। और प्रतिशत में यदि कहना पड़े तो कहिएगा कि भारत झारखंड में पुरुषों की संख्या इक्यावन प्रतिशत है और महिलाओं की जो का जो प्रतिशत है वो उनचास प्रतिशत है। एक्चुअली 48.67 को हम लोग उनचास मान लेंगे और 51.32 को हम लोग 51 मान लेंगे। अब दशकीय जनसंख्या वृद्धि जो है वो 22.34 है, यानी कि 2001 से जो 2011 की जो जनसंख्या में वृद्धि हुई वो लगभग लगभग 22 परसेंट हुई। अब आगे देखिए, झारखंड की जो जनसंख्या का जो का जो घनत्व है वो 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। याद रखना इसको 414, जो भारत की जो का जो प्रति वर्ग किलोमीटर घनत्व है उससे थोड़ा सा ज़्यादा है, है ना। लेकिन बिहार से कम है, उत्तर प्रदेश से कम है, बंगाल से कम है, केरल से कम है, बहुत सारे राज्यों से कम भी है, ठीक है। उसके बाद देखिए झारखंड का जो लिंगानुपात है वो नौ सौ सैंतालीस है। नौ सौ सैंतालीस का मतलब हुआ कि एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या नाइन फोर्टी सेवन है, यानी कि महिलाओं की संख्या कम है। साक्षरता दर स्टूडेंट्स लगभग छियासठ परसेंट है, एक्यूरेट तो 66.4 परसेंट है 2011 की जनगणना के अनुसार, लेकिन इसको हम लोग 66 परसेंट मोटे तौर पर याद करने के लिए बोल सकते हैं। और इसी तरह से साक्षरता दर पुरुषों की है 76 परसेंट और महिलाओं की है 55, यानी कि महिलाएं कम शिक्षित हैं और पुरुष ज़्यादा शिक्षित हैं। तो इस डाटा को याद करने के हिसाब से ऐसे याद रखिएगा कि झारखंड की कुल जनसंख्या तीन करोड़ तीस लाख के आसपास, पुरुष एक करोड़ सत्तर लाख, महिला एक करोड़ साठ लाख। दशकीय जनसंख्या वृद्धि लगभग बाईस परसेंट, जनसंख्या का घनत्व लगभग चार सौ चौदह और सेक्स रेशियो नाइन फोर्टी सेवन। साक्षरता दर लगभग सिक्सटी सिक्स परसेंट, पुरुषों की साक्षरता सेवेंटी सिक्स परसेंट और महिलाओं की फिफ्टी फाइव परसेंट। तो स्टूडेंट्स देखिए, इस चैप्टर में तो आगे बहुत कुछ है, हम लोगों को जनसंख्या परिवर्तन पढ़ना है, उसमें और भी जानने योग्य कुछ बातें हैं। देखिए प्रवास, उत्प्रवास, अप्रवासन, ये सब मैं आपको नेक्स्ट पढ़ाऊंगा। जनसंख्या परिवर्तन के प्रतिरूप, जनसंख्या का घनत्व, देखिए और भी कुछ डेटा हैं और भी कुछ मैप हैं। इसमें हम लोगों हम लोगों को जनसंख्या पिरामिड भी पढ़ना है, तो थोड़ा-थोड़ा और भी आगे है। तो स्टूडेंट्स मैं कोशिश करूंगा अगले चैप्टर में आपको जो अगला मेरा वीडियो होगा उसमें आपको पूरा पूरा बताने का प्रयास करूंगा। तो अभी फ़िलहाल इस चैप्टर को, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं स्टूडेंट्स, और आप कोशिश कीजिए कि आप बेहतर तरीके से इसको आप पढ़ लें। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।